सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो, एक सेकंड तो लगेंगे। और क्या आपको पता है वो हजारों पेट्रोल पंप्स जो आप आते जाते देखते हो उसके नीचे एक अलग ही दुनिया मौजूद होती है। और कोई गाना सुनने के बाद वो गाना हमारे मन में बार बार रिपीट में क्यों बजता रहता है? और शार्क मछलियों का आंख का टुकड़ा इंसानों के आंखों में आजकल क्यों लगाया जा रहा है? ये सब और ऐसे और भी कई interesting facts आज आप इस वीडियो में जानोगे। जैसे कि मैंने कहा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आपने अभी तक जितना भी जिंदगी जिया है, हजार पेट्रोल पंप्स तो देख ही लिया होगा। हाँ, वही जगह जहां पर तेल मिलता है, पेट्रोल, डीजल, सीएनजी। लेकिन बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि इसके नीचे एक्चुअली में क्या होता है। petrol pump पे गाड़ी के अंदर तेल डाला जाता है, लेकिन वो तेल आता कहां से है? क्या ये जो इतना टंकी है इसी के अंदर तेल होता है, या फिर नीचे में भी अंडरग्राउंड में कुछ सिस्टम होगा? लेकिन एक्चुअली में जो सिस्टम होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है पेट्रोल पंप्स का। जब पेट्रोल पंप्स बन रहे होते हैं तब वहां पर जमीन को कोड़ कर ऐसे टैंक्स को डाला जाता है। इसको आप शायद ही बनते हुए देखे होंगे। अगर आपके पिताजी कंस्ट्रक्शन के फील्ड में होंगे तब हाई चांसेस है कि आप इसके बारे में ऑलरेडी जानते हो, लेकिन बहुतों को नहीं पता। कई पेट्रोल पंप्स के नीचे ऐसे दो टैंक्स होते हैं। बड़े पेट्रोल पंप्स के नीचे देखोगे तो चार चार टैंक्स होंगे। और रास्ते में जाते वक्त आप जो ट्रक देख रहे होते हो, अलग अलग तेल ले जाने वाले ट्रक्स, वो इसी को फिल करते हैं। देखो, बहुत लोग पैसा कमाकर बिजनेस करना चाहते हैं और बहुत लोग के पास अपने दादाजी के हाईवे के पास वाली जमीन है और वैसे जमीन में अक्सर लोग petrol pump ओपन करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप इस बिजनेस के बारे में थोड़ा सोचोगे और बड़े लोगों से डिस्कस करोगे तो आपको दो तरह के लोग दिख जाएंगे। एक वो जो बोलेंगे कि हाँ petrol pump खोल ले, लाइफ टाइम कमा लेगा अच्छे से, पूरी जिंदगी बीत जाएगी मजे से। और दूसरे तरह के वो लोग होंगे जो ये कहेंगे कि देख सरकार का एक्शन को देख, वो स्विच कर रहे हैं ईवी में, इलेक्ट्रिक गाड़ियों में, तो अगर तू petrol pump खोला तो शायद 10-15 साल तक तो तू मजे में रहेगा, लेकिन उसके बाद वाट लग जाएगी जब डीजल की गाड़ियां पूरी तरह से एबॉलिश हो जाएगी। तो ये एक सोचने वाली बात आती है। मैंने उन लोगों के लिए बताया जो लोग या फिर आपके परिवार में कोई petrol pump ओपन करना चाहता हो। आपको पता है सरकार के इन्हीं एक्शंस के चलते मैंने कभी भी petrol pump में इन्वेस्ट नहीं किया। अब ये मेरी बेवकूफी है या बुद्धिमानी गिरी, ये तो जनता ही बताएगी। अब कुछ कमेंट्स आएंगे, मेरे को पता है, petrol pump बी लाइक मुझे क्यों तोड़ा। हाँ, लेकिन इसी बहाने आपने फैक्ट तो जान लिया ना उन टंकियों वाला। फैक्ट नंबर 9, आपको तो पता ही होगा कि मेरे वीडियोस के कमेंट सेक्शन बहुत अजीब और क्रेजी कमेंट से भरे होते हैं। एक इंसान ने मुझे पूछा था कि भाई इस पे वीडियो बनाओ, आंखों में Dettol डालने से क्या होगा। कोई बोलता है आंखों में फेविक्विक डालने से क्या हो जाएगा, इस पे वीडियो बनाओ। अरे ये वीडियो का टॉपिक है ये, हाँ हाँ, लेकिन सोचने वाली बात तो है। तो देखो, Dettol या फिर कोई भी एंटीसेप्टिक लिक्विड या फिर हैंड सैनिटाइजर, इन सब में आधे से ज्यादा अल्कोहल होता है in the form of ethanol या कोई और फॉर्म में। और अल्कोहल अगर आंखों में चला जाए तो वो आपके आंखों के आउटर मोस्ट लेयर यानी कॉर्निया पे सबसे ज्यादा इफेक्ट करेगा। हाँ, लेकिन थोड़ा सा जाने के बाद ऐसा नहीं होगा कि आप अंधे हो जाओगे, बस आंखों को स्वेल कर देगा, लेकिन आंख के डीपर स्ट्रक्चर्स को इफेक्ट नहीं करेगा। अगर आपके आंखों में गलती से Dettol चला जाए तो सबसे पहले तो इमरजेंसी में जाना चाहिए आपको, ताकि आंख बच जाए। और ये तो मेन बात नहीं है, मेन बात ये है कि 2020 में कोरोना के समय कई लोग कोरोना से बचने के लिए Dettol का इस्तेमाल कर रहे थे, Dettol को पीने लग रहे थे। उनको ऐसा लग रहा था कि Dettol पिएंगे तो कोरोना वायरस मर जाएगा। इसको पता है क्या कहते हैं? God level thinking. और इसी दौरान साल 2020 के दौरान आंखों के अंदर सैनिटाइजर जाना, ये भी बहुत लोग एक्सपीरियंस किए थे। जो लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन लेते हैं, ज्यादातर वो लोग ऐसे काम कर रहे थे। और मुझे पता नहीं कि कोई भी सेन इंसान यानी सामान्य इंसान ऐसा कैसे कर सकता है। फैक्ट नंबर 8, आप लोगों में से जो लोग गाने सुनते हो तो आप देखना, जब आप कोई गाना सुनते हो या तो पार्टी में या तो ईयरफोन में, तो अगर कोई गाना आपको पसंद आ गया तो वो दिन भर आपके मन में बजते रहेगा और रुकेगा ही नहीं। काम करोगे, पढ़ाई करोगे, गाना बजेगा, एग्जाम दोगे तब भी वो गाना या फिर बैकग्राउंड music बजता रहेगा। ऐसा भला क्यों होता है? दिमाग को क्या इतना पसंद आता है? एक ऐसा पॉइंट आएगा जब आप इरिटेट हो जाओगे कि इतना मन में गाना क्यों बज रहा है, लेकिन मन में वो जबरदस्ती फिर से बजता ही रहेगा। तो ऐसा भला क्यों? तो इसका आंसर ये है कि गाने को आपका ब्रेन अनफिनिश्ड टास्क की तरह देखता है, एक ऐसा टास्क जो कि वो फिनिश करना जरूरी मानता है। मतलब एक गाने को जो आप सुनते हो 3 मिनट का पूरा होता है, तो शुरू से लेके एंड तक सुन लिए तो ब्रेन को लगता है कि चलो काम फिनिश हो गया, और कहीं बीच में ही गाना बंद हो गया तो वो उसको एक ऐसा काम की तरह देखता है जो कि आपने फिनिश नहीं किया, और आपका प्रिमिटिव ब्रेन उसी चीज को बार बार प्ले करता है माइंड में। तो एक गाने को आपका ब्रेन एक टास्क की तरह देखता है, और अगर आपने टास्क फिनिश नहीं किया तो वो रिपीट करता जाएगा जब तक ब्रेन को ये ना लगे कि हाँ आपने काम कर दिया है। तो इसका सॉल्यूशन पता है क्या है? गाने को पूरा खुल के मन में बजने दो, पूरा A to Z। मन में कोई गाना बज रहा है तो उसको 10-20 सेकंड तक पूरा बजने दो, पूरा एंड तक कंप्लीट होने दो। ये होने के बाद तब आप देखोगे कि हाँ फाइनली अब गाना मन में नहीं बज रहा, क्योंकि आपने मन में पूरा खुलकर उसको सुन लिया है। फैक्ट नंबर 7, आपने दुनिया में नॉर्मल बिजनेसेस को देखा होगा। एक शॉपकीपर नॉर्मल बिजनेस, एक petrol pump owner normal business, एक राइस का मिल नॉर्मल बिजनेस, और आपने काले काम को भी देखा होगा, काले बिजनेसेस, जैसे किसी एरिया से खनिज की चोरी एक काला बिजनेस, और भी बहुत तरह के काले बिजनेस होते हैं। और इसके साथ साथ ये समझो, आपने नॉर्मल इंटरनेट को देखा होगा, YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, ये चारों ऐप्स जिसपे आप कूदते रहते हो एक से दूसरे पे।
ये हो गया वो इंटरनेट। और आपने डार्क इंटरनेट के बारे में भी सुना होगा। इंटरनेट की वो जगह जो कि इसी का एक पैरेलल यूनिवर्स है, लेकिन वो बहुत डार्क है। और जिस तरह दुनिया में जीडीपी होता है, जैसे कि पूरा दुनिया का ग्लोबल जीडीपी ले लो और मान लो वो है 100 रुपए, तो पूरे जीडीपी का अप्रॉक्स 2 से 5% डार्क वेब से जनरेट होता है एक सर्वे के हिसाब से, क्योंकि more than 75% of the dark web sites market places होते हैं। आपको पता है ड्रग्स बैन होने के बावजूद भी लोग कहां से ले लेते हैं? अब लोग कहेंगे कि उनका कांटेक्ट होता है लोकल डीलर्स के साथ। अब लोकल डीलर्स वो कहां से लाते हैं? आखिरकार जुगाड़ जो होता है ये अक्सर आजकल इंटरनेट से फैसिलिटेट होता है। और व्हाट्सएप, Facebook, Instagram को आप कितना भी एंड टू एंड इनक्रिप्टेड मान लो, ये ब्लैक में काम करने वाले कभी भी इन ऐप्स को ट्रस्ट नहीं करते हैं। जो थोड़ा ज्यादा अवेयर होंगे उनको पता होगा कि ये लोग काले करतूतों के लिए डार्क वेब में मौजूद वेबसाइट्स यूज करते हैं आपस में चैट करने के लिए। जो लोग एकदम ही नहीं जानते हैं वो लोग समझ जाओ कि डार्क वेब वो वेबसाइट्स होते हैं जिनके बारे में ज्यादातर लोगों को पता नहीं होता और जनरली ज्यादातर ब्लैक कामों के लिए वो यूज होता है। किसी को मारना, किडनैप करवाना, ये सब के कॉन्ट्रैक्ट्स भी डार्क वेब पे सेल होते हैं। और सिंपल मन में ये सवाल आता है कि गवर्नमेंट डार्क वेब को बैन क्यों नहीं करता है? तो देखो, जिस तरह कोई एक वेबसाइट अगर बैन हो जाए तो उसके कितने सारे ऑल्टरनेटिव आ जाते हैं एक दिन के अंदर, और एक चीज को बैन करने के बाद कितने चीजों को बैन करेगी गवर्नमेंट, ये सबसे बड़ा चैलेंज आता है। और इंटरनेट के जो लेयर्स हैं वो बिल्कुल रोड की तरह होते हैं। अब सरकार सारे रोड्स को तो बैन नहीं कर सकती क्योंकि वो जरूरी है हमारे world के फंक्शनिंग के लिए। बिल्कुल वैसे ही इंटरनेट है। इंटरनेट एसेंशियली कंप्यूटर्स का एक नेटवर्क है जिसको कि इंसान एक्सेस कर पाते हैं, और यही कारण है कि डार्क वेब एग्जिस्ट कर रही है और इसका यूजेस और बढ़ता जा रहा है। फैक्ट नंबर 6, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो कि बहुत अजीब है लेकिन क्यूट है। क्यूट क्यों है? क्योंकि अगर आप प्लेन की टिकट्स बुक करते होगे या फिर कभी भी फ्यूचर में करोगे तो आप एक चीज देखना, जब भी फ्लाइट का प्राइस दिया रहेगा तो फेयर चार्जेस के नीचे बहुत टाइप के एक्स्ट्रा चार्जेस होंगे, जैसे कि regular charge, regional connectivity charge, cute charge, aviation security fee, user development fee etcetera. तो भला ये क्यूट चार्ज क्या होता है? क्या आप क्यूट हो इसलिए वो क्यूट चार्ज लेते हैं आपसे? टट पगले। क्यूट का फुल फॉर्म होता है common user terminal equipment charge, यानी एयरपोर्ट पे मौजूद वो इक्विपमेंट्स जिसको कि आप यूज करते हो, जैसे कि एस्केलेटर हो गया, मेटल डिटेक्टिंग मशीन्स जो कि आप इस्तेमाल करते हो, या फिर एयरपोर्ट का गेट। मतलब इन सब का चार्जेस भी आपसे लिया जाता है। मेरे ख्याल से वो वक्त दूर नहीं जब जो एयरपोर्ट में हवा मौजूद है ना, उसके लिए भी एयर चार्जेस एक्स्ट्रा से लिया जाएगा कि आप एयरपोर्ट में सांस ले रहे हो उसका चार्ज है ये। हद है भाई। मुझे सही में इस फैक्ट के बारे में पता नहीं था कि cute charges on a plane ticket का मतलब ये होता है कि जो मेटल डिटेक्टर जो कि हमारे चेकिंग के लिए यूज होता है उसका फी भी हम भरेंगे। वाह, इक्विपमेंट चार्जेस, that's गुस्सा वाला गजब। फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है शर्ट्स लेते वक्त आप साइजेस को देखते होगे, small, medium, large, extra large, double XL। तो ये असल में हर जगह के लिए सेम नहीं होता। अगर आप कोई ऐसे दुकान से ले रहे हो जो कि ग्लोबल दुकान है, यानी वहां पे बहुत तरह के लोग लेते हैं, अलग अलग कंट्रीज से लोग शर्ट्स लेते हैं, तो ऐसे दुकान के शर्ट्स में आपको कुछ ऐसा दिखेगा। असल में हर कॉन्टिनेंट में ये शर्ट्स का जो साइज होता है या फिर शर्ट्स का जो ओवरऑल सिस्टम होता है वो अलग अलग होता है। जैसे कि देखो ये शर्ट है, इसमें यूरोप में जो एस साइज है वो यूएसए का XS size है, एक्स्ट्रा स्मॉल, और एशिया कॉन्टिनेंट में वही साइज M है, ताकि अगर दूसरे कॉन्टिनेंट से भी लोग आए तो उनको सही साइज मिल सके। That's weird. Fact number 4, कई चीजों के नाम के पीछे एक लॉजिक होता है और वो लॉजिक बहुत लोगों को नहीं पता होता। एक बहुत ही कॉमन टर्म है मसल। तो ये जो शब्द है मसल, जो आपके शरीर में मसल मौजूद है, ये कहां से आया आपको पता है? तो मसल का लैटिन में मतलब होता है लिटिल माउस, और मसल को मसल ही इसलिए कहा जाता है, एंशिएंट रोमन ये मानते थे कि इंसान का जो हाथ का मसल होता है, जैसे कि बाइसेप्स ले लो, वो एक चूहे की तरह होता है, वो चूहे की तरह हम हिला पाते हैं, और मसल को देखने से भी ये कोई चूहा का बॉडी लगता है। ये बहुत ही अजीब लग रहा होगा आपको, लेकिन मसल का मतलब यही है, लिटिल माउस। ये भी बहुत कम ही लोगों को पता होगा। एग्जैक्ट वर्ड बोलूं तो लैटिन में जो वर्ड है वो कहते हैं मस्क्यूलस, और इसी का मतलब होता है लिटिल माउस, और मस्क्यूलस से ही मसल आया है। फैक्ट नंबर 3, इंसानों की बोरियत दिन ब दिन बढ़ते जा रही है, ये तो आपको पता ही होगा। पहले छोटी छोटी चीजों से इंसान एंटरटेन हो जाया करता था, और आजकल इंसानों का माइंड इतना डोपामिन को एंजॉय कर रहा है, इतना नॉन स्टॉप रील्स देख रहा है, इतना फालतू के कामों को कर रहा है कि इंसान का डोपामिन सिस्टम पूरी तरह से बदलता जा रहा है, और इसी का नतीजा भी हमें दिख रहा है। क्या आपको पता है अमेरिका के डेट्रॉइट में एक ऐसी कंपनी है जिसका नाम है एक्सट्रीम किडनैपिंग, और इस कंपनी में क्या है कि लोग पैसे देकर अपने आप को किडनैप करवाते हैं। अब ये सुनने में बहुत वियर्ड लग रहा होगा, लेकिन कई लोग मूवीज में किडनैपिंग को देखते हैं और उनको ऐसा लगता है कि किडनैपिंग का एक्सपीरियंस भला कैसा होता होगा, और इसी को एक्सपीरियंस करने के लिए ये लोग 500 से 1500 डॉलर तक देते हैं। 500 से 1500 डॉलर तक अपने आप को किडनैप करवाने के लिए देते हैं, यानी करीब 1 लाख रुपए जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट। अब इस कंपनी का बायो भी देखोगे तो आपको ऐसे ही कुछ देखने मिलेगा। We specialize in creating the most realistic hardcore movie style kidnapping scenarios available anywhere in the country. वाह, अब इस फैक्ट के बारे में मैं क्या बोलूं आपको, बताओ आप ही, कुछ बोलने लायक रहा। फैक्ट नंबर 2, आपको पता है जिन लोगों के आईज में प्रॉब्लम होता है या फिर आई किसी एक्सीडेंट से डैमेज हो जाता है तो उन लोगों का आंखों का ट्रांसप्लांट नीडेड होता है। ज्यादातर केसेस में आंख को ही बदलने की जरूरत होती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि इमीडिएट बेसिस पे आंख मिल जाए, या फिर आंख मिलना भी एक बहुत ही कॉस्टली प्रोसेस है। मिलता भी है तो इंसान की पूरी जिंदगी की सेविंग्स लग जाती है एक नए आंख को लगवाने में। इससे आंख की तो वैल्यू हमें पता चलती ही है, लेकिन फैक्ट ये बताना चाहता हूं कि इंसान के आंखों के सर्जरी में शार्क, मछली का cornea भी यूज किया जाता है। जी हाँ, आंखों का जो ये पार्ट होता है कॉर्निया, ये जब बदला जाता है तो फिर पूरा आंख नहीं मिला तो शार्क के कॉर्निया को यूज करके इंसान के आंखों में डाला जाता है और ये सक्सेसफुली वर्क करता है, तभी ये प्रोसेस एग्जिस्ट करता है। ये बहुत लोगों के आंखों में इस्तेमाल किया गया है। जैसे कि ये आप एक्चुअल फोटो देख सकते हो कि एक्सीडेंट के चलते कैसे आंख डैमेज हुआ था और शार्क का कॉर्निया लगने के बाद आंख ठीक हो गया। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है माउंट अगस्टस नाम का एक माउंटेन है जो कि एक माउंटेन है ही नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा पत्थर है। 2300 फीट ऊंचा एक पत्थर जो कि करीब 150 किलोमीटर दूर से भी दिखाई देता है। अब ये फैक्ट सुन के आप कह रहे होगे कि ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में मौजूद ये माउंट अगस्टस माउंटेन नहीं है, पत्थर है, लेकिन सारे माउंटेन तो पत्थर ही होते हैं ना, माउंटेन मतलब पहाड़, तो ये क्या बता रहा है तू, ये आप कहोगे। तो एक्चुअली में बात यह है कि माउंटेन और रॉक या फिर बिग रॉक में बहुत अंतर होता है। माउंटेन एक्चुअल वाले जो होते हैं वो हजारों लाखों साल तक वैसे ही के वैसे ही रहते हैं, लेकिन ये जो बड़े बड़े रॉक्स होते हैं ये इनका प्रॉपर्टी ये होता है कि ये धीरे धीरे इरोड होते जाते हैं, हवा के ताकत से या फिर पानी के ताकत से ये खत्म हो जाते हैं कुछ हजार साल में। इनको खत्म होने के लिए भी हजारों साल लगते हैं, लेकिन खत्म हो जाते हैं, इसलिए इनको रॉक कहा जाता है, बिग रॉक्स। और जो एक्चुअल में साइंटिफिकली ट्रू माउंटेन्स होते हैं वो मिलियंस ऑफ ईयर्स से वैसे ही के वैसे ही होते हैं। वहां पर सॉइल होता है, पेड़ पौधे होते हैं, एक पूरा सिस्टम होता है। लेकिन ये माउंट अगस्टस, जिसका नाम है माउंट अगस्टस, लेकिन टेक्निकली वो माउंटेन नहीं है क्योंकि वो एक लार्ज रॉक है, प्योर रॉक। तो I hope इस फैक्ट के बाद आपको रॉक और माउंटेन में फर्क समझ आ जाएगा। कहीं आप घूमने गए और बड़ा सा पत्थर जैसा कुछ देखे और बहुत बड़ा है वो, तो जरूरी नहीं है कि वो पहाड़ के कैटेगरी में आए, यानी टेक्निकली माउंटेन के कैटेगरी में आए, ये जरूरी नहीं है। हो सकता है वो बिग रॉक के कैटेगरी में आए। ये बहुत ही डीप चीजें हैं जो कि आपको पता हो तो बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। तो ये था आज के facts. वीडियो को लाइक जरूर करना, नीचे कमेंट करना कि वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। Thank you so much for watching this video.